Hey everyone, how are you all. So कैसे हो आप लोग? सो जिस बुक की हम बात कर रहे हैं उस बुक का नाम है it ends with us और ये बुक लिखी है Colleen Hoover ने। सो लास्ट वीडियो में हमने देखा था चैप्टर नंबर 16। अब यहाँ से शुरुआत होती है चैप्टर नंबर 17 की और ये है video 28। सो वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटा सा रिमाइंडर यार, जिन लोगों ने मुझे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से फॉलो नहीं करा, आप चाहो तो मुझे वहाँ जाके फॉलो कर सकते हो, उन सब के लिंक्स मैंने डिस्क्रिप्शन में दिए हैं। अब जो Lily होती है ना, वो शाम को 7 बजे के बाद घर आती है और जो Ryle होता है ना, उसने लगभग 1 घंटे पहले Lily को कॉल किया होता है और वो बताता है ना कि आज वो घर नहीं आने वाला है, क्योंकि भाई जो भी वो कन फिशर साइकिल एक बड़ा सा वाहियात सा नाम था जो कि ऑपरेशन था बच्चे का सेपरेशन वाला, वो सक्सेसफुल हो गया था और इस वजह से ना कि कोई दिक्कत परेशानी ना हो ऑपरेशन के बाद, तो वो हॉस्पिटल में ही रुकेगा ताकि वो रात भर देखभाल कर सके। अब जो Lily होती है ना, वो अपने शांत से अपार्टमेंट में आती है, शांति से अपने पजामास पहनती है, चुपचाप बिल्कुल एकदम शांति से ही अपने अपना सैंडविच खाती है और उसके बाद ना आराम से अपने बेडरूम में लेट जाती है। जो उसकी नई किताब होती है ना, वो 3 घंटे पढ़ती है, सोचती है ना कि शायद किताब पढ़ के उसके इमोशंस शांत हो जाएं, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं होता। और पिछले 3 घंटे किताब पढ़ने के बाद भी ना जो उसके इमोशंस थे वो बिल्कुल भी शांत नहीं हुए थे, क्योंकि पिछले कुछ दिनों में जो भी हुआ था ना, उस चीज़ ने Lily को बहुत ज़्यादा हिला के रख दिया था। अब वो Lily क्या करती है ना, बुक मार्क होता है वो लगा के रख देती है बुक में और साइड में रख देती है। अब वो ना बहुत सोचती है, वो ना उस किताब को देखती है जो उसने बहुत टाइम से पढ़ी नहीं थी, फिर वो Ryle के बारे में सोचती है, फिर वो Atlas के बारे में सोचती है। और Lily सोचती है ना कि बहुत बार ऐसा होता है ना कि हमें पता होता है कि भाई अब तो हमारी ज़िंदगी ना बिल्कुल सही चलेगी, यही रास्ता है, सही, कोई दिक्कत परेशानी नहीं होगी, लेकिन जो एक टर्न आता है ना ज़िंदगी में, उससे सब कुछ बदल जाता है। अब वो क्या करती है, जो Atlas की बुक थी जो अपने साथ लेके आई थी, जो Atlas ने उसको गिफ्ट दिया था, वो उसको निकालती है अपने बैग से और क्लोजेट में रख देती है जहाँ पे उसने बाकी किताबें रखी होती हैं। और फिर वो क्या करती है ना, वो उसको उठाती है जो उसने लिखी थी ना जर्नल्स, अपनी मेमोरीज़, वो निकालती है और उसको पता होता है कि भाई ये आखिरी जर्नल है जो मैं पढ़ने जा रही हूँ, और उसके बाद फिर जो Atlas है ना वो हमेशा के लिए चैप्टर उसका क्लोज़ हो जाएगा। अब जब Lily अपनी लास्ट जर्नल पढ़ना शुरू करती है ना, तो उसमें लिखा होता है कि डियर एलन, बहुत बार ना मैं तुम्हें thank you कहना चाहती हूँ कि तुम्हें नहीं पता कि मैं एग्जिस्ट भी करती हूँ, और मैंने ना आज तक तुम्हें कभी मेल ही नहीं करा, तो तुम्हें कैसे पता चलेगा, मैं बस हमेशा लिखती हूँ और छोड़ देती हूँ, लेकिन आज मैं चाहती हूँ कि तुम मेरे बारे में जानो। मुझे लगता था कि मुझे कोई चाहिए जो मेरी, जिससे मैं बात कर सकूँ, जिसको मैं अपनी फीलिंग्स बता सकूँ। लगभग 6 महीने हो चुके हैं और मैं सच बताऊँ ना तो मुझे नहीं पता कि Atlas कैसा है, वो क्या कर रहा है। और तो और इन 6 महीनों में ना इतना कुछ हो गया कि मुझे बिल्कुल भी टाइम नहीं मिला कि मैं तुम्हारे बारे में कुछ लिख पाऊँ इस डायरी में। और जब Atlas बॉस्टन चला गया ना तो मुझे लगा कि भाई वो लास्ट टाइम होगा जब मैंने उसको देखा, लेकिन ऐसा नहीं था।
अब Lily लिखती है ना कि एग्जैक्ट बयालीस दिन हो चुके हैं जब Atlas बॉस्टन के लिए गया है, और मैं ना हर एक दिन काउंट करती हूँ, और इसलिए काउंट करती हूँ ना कि शायद मुझे मदद मिले। मैं बहुत ज़्यादा डिप्रेस थी एलन, मैं अभी भी हूँ। और वो कहते हैं ना लोग कि भाई जो किशोर अवस्था का प्यार होता है ना, वो जैसे बड़े लोग प्यार करते हैं वैसा नहीं होता। और कहीं ना कहीं ना मैं भी यही मानती थी कि भाई जो अडल्ट वाला प्यार होता है और जो किशोर अवस्था में प्यार होता है ना, वो बिल्कुल ही अलग होता है, हम उसको कंपेयर नहीं कर सकते। और मुझे लगता है कि दोनों अलग हैं। और मैं इस चीज़ को लेकर भी बड़ी श्योर हूँ कि भाई जो अडल्ट वाला प्यार होता है ना, उसके अंदर काफ़ी गहराइयाँ होती हैं, लेकिन जो टीनेजर्स वाला होता है उसमें शायद ना हो। हो सकता है भाई जो अडल्ट वाला प्यार हो उसमें ज़्यादा मैच्योरिटी हो, ज़्यादा रिस्पेक्ट हो एक दूसरे के लिए, ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हो। इससे क्या फ़र्क पड़ता है कि भाई प्यार अडल्ट वाला है या टीनेजर वाला है? अगर वो प्यार है ना तो उसका जो वेट है वो इक्वल होगा। और मैं वो वेट ना फील कर पा रही हूँ अपने कंधों पे, अपने पेट में, अपने दिल में, और इससे फ़र्क नहीं पड़ता कि मैं कितने साल की हूँ। जो मेरी फीलिंग्स है ना Atlas के लिए वो बहुत ज़्यादा हैवी हैं। मैं हर रात ना बहुत ज़्यादा रोती हूँ और मैं बस इतना ही कहती हूँ, बस तैरते रहो, बस तैरते रहो। और ना तैरना बहुत ज़्यादा मुश्किल है, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है ना किसी ने जो हुक होता है ना, हुक जो बड़े से शिप में होता है एंकर, किसी ने उससे ना मुझे पकड़ रखा है पानी में। अब जब मैं उसके बारे में बात कर ही रही हूँ तो मैं तुम्हें बता देती हूँ किस तरीके का एक्सपीरियंस मैं फ़ील कर रही हूँ और कौन सी स्टेज पे मैं हूँ। डिनाइल, एंगर, गुस्सा, डिप्रेशन, एक्सेप्टेंस। और कहीं ना कहीं जब मेरा सोलहवां बर्थडे था ना तो मैं डिप्रेशन में थी उस रात को। मेरी मम्मी ने बहुत कोशिश करी कि वो मेरा दिन बहुत अच्छा कर सके। उन्होंने क्या करा, बर्थडे गिफ्ट में ना मुझे जो गार्डनिंग की सप्लाईज होती हैं वो ला के दी, जो भी उसको पसंद था, गार्डनिंग का काम करने के लिए टूल्स चाहिए होते हैं। मेरा फेवरेट केक बनाया, हम दोनों बाहर गए डिनर करने। लेकिन जब मैं अपने बिस्तर में आई ना तो मैं बहुत ज़्यादा सैड थी उस रात, और मैं ना उस रात रो ही रही थी। तभी क्या हुआ, किसी ने ना मेरी विंडो पे टैप किया। पहले तो मुझे लगा ना कि शायद बरसात पड़ रही हो, लेकिन तभी मैंने एक आवाज़ सुनी। मैं फटाफट खिड़की के पास गई और मैंने जब खिड़की खोली ना तो भैया मैं तो देख के बिल्कुल एकदम शॉक्ड हो गई, क्योंकि जो Atlas था ना वो वहाँ पे खड़ा था, वो स्माइल कर रहा था मुझे देख के। अब Lily कहती है ना, मैंने फटाफट विंडो खोली, उसको अंदर आने में मदद करी, और जैसे ही वो अंदर आया ना हम दोनों ने एक दूसरे को गले लगा लिया। और मुझे नहीं पता मैंने उसको कितनी देर तक गले से लगा के रखा, बस मैं रोती रही रोती रही। और आज ना Atlas बहुत अच्छा स्माइल कर रहा था। मैंने उसको हक करने से ना मुझे पता चल गया कि भाई इन छः हफ्तों में ना उसने कुछ वज़न भी गेन कर लिया है, और वो ये चीज़ ना मुझे पता चल गई। और जब उसने मुझे देखा ना तो उसने मुझसे कहा कि Lily तुम रो क्यों रही हो? और मैं ना बहुत ज़्यादा एम्बेरस थी कि भाई मैं रो रही हूँ, क्योंकि मैं ना उस महीने में बहुत ज़्यादा रोई होंगी अपनी ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा। और तो और हो सकता है भाई कि मैं टीनेज गर्ल हूँ शायद इस वजह से, और दो तरीके का स्ट्रेस हो मेरी ज़िंदगी में। एक तो मेरे पापा जिस तरीके से मेरी मम्मी को ट्रीट करते हैं, और दूसरा मुझे Atlas को गुड बाय कहना पड़ा हो, शायद ये दो रीज़न हो इसलिए मैं बहुत ज़्यादा डिप्रेस्ड और रोई थी। मैंने क्या करा, एक शर्ट उठाई ज़मीन से और मैंने ना अपने आंसू पोंछे। फिर हम लोग ना बेड पे बैठ गए एक दूसरे के साथ। अब जो Atlas था ना वो बेड पे बैठ गया आराम से टिक के, और मैंने ना अपना सर उसकी छाती पे रखा। अब जो Lily होती है ना वो उससे पूछती है कि तुम यहाँ कर क्या रहे हो। अब जो Atlas होता है ना वो कहता है तुम्हारा बर्थडे है यार।
और तुम ना आज भी मेरी सबसे ज़्यादा फेवरेट पर्सन हो और मैं तुम्हें बहुत ज़्यादा मिस करता हूँ। और जो टाइम होगा ना लगभग वो दस बजे से पहले पहले का ही होगा जब वो आया था, लेकिन उन लोगों ने इतनी बातें करी ना कि लगभग बारह बजे से भी ज़्यादा टाइम हो चुका था। Lily जब घड़ी को देखती है ना तो उसको पता भी नहीं चलता कि उन लोगों ने इतनी सारी बातें कर दी, लेकिन हाँ Lily को ये ज़रूर पता होता है कि उसको कैसा लग रहा है। और तो जो Atlas था ना वो आज बहुत ज़्यादा खुश था, उसकी आंखों में ना एक अलग ही चमक थी जो कि पहले कभी भी नहीं थी। और उसको ऐसा लग रहा था ना Lily को कि भाई Atlas को फाइनली उसका घर मिल ही चुका है। अब जो Atlas होता है ना वो उसको Lily को कहता है कि मैं तुम्हें कुछ बताना चाहता हूँ, और बिल्कुल सीरियस आवाज़ में कहता है। अब जो भैया जो Atlas होता है ना वो बिल्कुल एकदम सीधा हो जाता है ताकि Lily की आंखों में देख के ना उसको बात कर सके। अब Lily को ये लगता है ना कि शायद Atlas उसको बताने वाला है कि भाई उसकी नई गर्लफ्रेंड बन गई है, या हो सकता है वो मिलिट्री के लिए उससे पहले ही निकल जाए जितना उसने सोचा होता है। लेकिन जब उसने अगली चीज़ कही ना, वो चीज़ ने तो Lily को शॉक करके रख दिया। Atlas ने बोला ना, जब वो पहली रात उस घर में आया था तो वहाँ इसलिए नहीं गया था कि वहाँ पे एक उसको कुछ रहने की जगह मिल जाएगी, वो इसलिए गया था ताकि वो अपने आप को मार सके। अब ये सुनने के बाद जो Lily होती है ना वो तो एकदम बिल्कुल शॉक्ड हो जाती है कि यार क्या बोल रहा है ये, अपना हाथ ना मुंह पे रखती है, क्योंकि Lily को कोई आइडिया नहीं होता कि भाई कैसी सिचुएशन में था वो, और वो इतनी बैड सिचुएशन में था कि वो अपने आप को मारने चला गया। अब जो Atlas होता है ना वो कहता है I hope तुम समझोगी कि जब मैं अकेला था तो मुझे कैसा फील होता है Lily. और फिर उसको Atlas बताता है ना कि जब पहली रात वो उस घर में गया था तो वहाँ लिविंग रूम में बैठा हुआ था, उसके हाथ में ना ब्लेड था अपनी कलाई के पास, और जैसे ही वो ब्लेड से काटने वाला होता है ना, अचानक से तुम्हारे बेडरूम की लाइट जलती है और तुम वहाँ खड़ी थी एक एंजल की तरह, और ऐसा लग रहा था ना कि तुम सीधे हेवन से आई हो, और मैं अपनी आंखें तुमसे हटा नहीं पाया। तुम्हें देखने के बाद ना जब तुम अपने बेडरूम में थी, मैंने देखा कि भाई तुम अपने बिस्तर पे लेटी, तुमने कुछ अपनी जर्नल लिखी, और उसके बाद जो Atlas था ना उसने जो रेजर ब्लेड था वो साइड में रख दिया, और वो ना उसको देखता रहा Lily को, क्योंकि भाई पिछले एक महीने से ना उसको कोई भी फीलिंग नहीं थी, ना अच्छी ना बुरी। जब उसने लेकिन जब उसने Lily को देखा तो उसको बहुत ही एक अच्छी सी फीलिंग आ रही थी, और वो फीलिंग इतनी काफ़ी थी ना कि भाई उस रात को वो नहीं मरने वाला था। और उसके दो दिन बाद तुमने मुझे खाना दिया, तुमने मुझे सब कुछ सामान दिया, और बाकी तो सब तुम्हें पता ही है। अब जो Atlas होता है ना वो कहता है तुमने मेरी जान बचाई है Lily, और तो तुम ट्राई भी नहीं कर रही थी। अब जो Atlas होता है ना थोड़ा सा आगे झुकता है, Lily के ना गर्दन पे किस करता है उस जगह पे जहाँ पे वो हमेशा किस किया करता था। अब Lily कहती है ना मुझे वो चीज़ बहुत पसंद आती है। अब Lily लिखती है ना कि मुझे अपने शरीर में कोई भी हिस्सा इतना पसंद नहीं है जितना मेरा कॉलर बोन वाला स्पॉट पसंद है जहाँ पे वो मुझे किस किया करता था, और वो मेरा भी फेवरेट हिस्सा हो गया मेरी बॉडी का। अब जो Atlas होता है ना वो क्या करता है, अपना हाथ Lily के हाथ में लेता है, उसको बोलता है ना कि वो मिलिट्री के लिए जितना उसने प्लान करा होता है ना उससे पहले चला जाएगा। और तो और जाने से पहले ना वो उसको बताना चाहता है कि वो बहुत ज़्यादा thank you है उसके लिए। अब Atlas ना Lily को बताता है कि वो चार साल के लिए जाएगा, और तो ये वो लास्ट चीज़ थी ना जो वो एक सोलह साल की लड़की को बताना चाहता है कि भाई जो कि अपने बॉयफ्रेंड के लिए वेट ना करे, क्योंकि उसके बॉयफ्रेंड का पता ही नहीं कि वो आए भी वापस या ना आए। अब जो अगली चीज़ Atlas ने कही थी ना जब उस Lily उसकी आंखें देखती है ना तो वो बिल्कुल एकदम साफ दिखाई दे रही थी, हो सकता है वो रोने वाला हो। अब Atlas कहता है ना Lily को कि Lily ज़िंदगी भी कितनी फ़नी चीज़ है यार, हमें ना कुछ ही साल मिलते हैं अपनी ज़िंदगी जीने के लिए और हमें वो सब कुछ करना चाहिए जो हम करना चाह-, चाहते हैं उन कुछ सालों में। हमें किसी के लिए ना टाइम वेस्ट नहीं करना चाहिए अपना कि भाई वो चीज़ एक दिन होगी या फिर वो चीज़ शायद कभी भी ना हो। अब जो Lily थी ना वो समझ तो चुकी थी कि वो कहना क्या चाहता है। इसके दो मतलब थे, पहला एक तो वो मिलिट्री के लिए चला जाएगा और वो कभी भी वापस ही नहीं आएगा। दूसरा वो एक तरीके से ना मुझसे ब्रेकअप नहीं कर रहा, लेकिन वो बताना चाहता है कि हम लोग साथ में नहीं रह सकते। जो Lily और Atlas थे ना वो दोनों ही एक दूसरे की मदद कर रहे थे। Lily बहुत ही ज़्यादा अकेली थी, अपने परिवार से बहुत ज़्यादा परेशान थी। Atlas जो कि अकेला था उसके पास रहने के लिए घर नहीं था, और इस दरमियान ना दोनों को एक दूसरे से प्यार हो गया। ये चीज़ ना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल थी। क्या आपने सोचा हो कि भाई आप तो उसके साथ ज़िंदगी में रहोगे, लेकिन भाई उसने तो आपको कभी पकड़ा ही नहीं था अच्छे तरीके से। और जो भी टाइम ना इन दोनों ने साथ में स्पेंड करा था, Lily को ये बात अच्छे से पता थी कि भाई ये चीज़ हमेशा के लिए रहने वाली नहीं है, और Lily को पता था। लेकिन ये पता होने के बाद भी ना जो Lily थी वो उससे प्यार करती थी Atlas से। और हो सकता है अगर नॉर्मल चीज़ें नॉर्मल रही होती ना तो ये शायद एक दूसरे को प्यार भी नहीं करते, या फिर एक जो टिपिकल रिलेशनशिप होती है ना शायद वैसी होती जैसे सब बाकियों की भी होती है कि भाई एक घर होगा, नॉर्मल कपल जैसे रहते हैं। लेकिन जिस तरीके की सिचुएशन इनके सामने थी ना वो सिचुएशन बाकियों के सामने बिल्कुल भी नहीं थी। और तो और तब भी ये लोग एक दूसरे के साथ थे, और जिस तरीके के एक्सपीरियंस इनने अपनी ज़िंदगी में देखे ना वो शायद किसी और ने ना देखे हों। और जो Lily थी ना वो बिल्कुल भी कोशिश नहीं करती कि वो Atlas का माइंड बदले। और तो Lily को ये लगता है ना कि भाई जिस तरीके का कनेक्शन हम दोनों के बीच में है ना उसको तो कोई भी नहीं मिटा सकता। Lily को ऐसी फीलिंग आती है ना कि भाई ये जाएगा मिलिट्री में अपना टाइम स्पेंड करेगा और मैं यहाँ अपना टीनेजर जैसे मैं गर्ल हूँ, मैं कुछ अपने साल यहाँ बिताऊंगी और जब सही समय होगा ना फिर हम दोनों दोबारा से मिल जाएंगे। अब Atlas कहता है ना कि मैं तुमसे एक प्रॉमिस करता हूँ Lily, जब मेरी ज़िंदगी इतनी अच्छी हो जाएगी ना कि तुम उसका पार्ट बन सको, मैं तुम्हारे लिए फिर से आऊँगा। लेकिन मैं नहीं चाहता कि तुम मेरे लिए वेट करो, क्योंकि शायद हो सकता है वो चीज़ कभी हो ही ना। अब जो Lily थी ना उसको पहला वाला प्रॉमिस तो अच्छा लगता है कि भाई बढ़िया था, लेकिन जो दूसरा पार्ट था ना प्रॉमिस का वो उसको बिल्कुल भी पसंद नहीं आता। इसके दो मतलब थे, या तो पहला वो मिलिट्री से कभी ज़िंदा ही वापस नहीं आएगा, मर जाएगा, कुछ ना कुछ बात हो जाएगी, या फिर Atlas को ऐसा लगता है ना कि उसकी ज़िंदगी इतनी अच्छी कभी होगी ही नहीं कि वो Lily उसकी ज़िंदगी में कभी फिट हो पाए। अब Lily लिखती है ना कि जो Atlas की ज़िंदगी है वो तो मेरे लिए अच्छी है। अब जो Lily होती है ना वो अपना सर हिलाती है और ना एक झूठी सी स्माइल देती है और Lily कहती है ना अगर तुम मेरे लिए वापस नहीं आए ना तो मैं फिर तुम्हारे लिए वापस आ जाऊंगी और वो चीज़ ना बिल्कुल भी अच्छी नहीं होगी। Atlas कॉरिगन। अब जो Atlas होता है ना ये सुनने के बाद थोड़ा सा हंस देता है, जो Lily की धमकी होती है प्यार भरी। Atlas कहता है ना देखो मुझे ना ढूंढना ज़्यादा मुश्किल नहीं होगा, तुम्हें पता है मैं तुम्हें कहाँ मिलूँगा। अब जो Lily होती है ना वो स्माइल करते हुए कहती है जहाँ सब कुछ सही है। और जो Atlas होता है ना वो कहता है बॉस्टन। और उसके बाद ना वो दोनों किस करते हैं। एलन मुझे पता है तुम यार अडल्ट हो, तुम्हें सब कुछ पता है कि आगे क्या होने वाला है, लेकिन मैं लिख के ना वो चीज़ अनकंफर्टेबल फील नहीं करना चाहती हूँ, इसलिए मैं बस तुम्हें ये बता देती हूँ कि अगले कुछ घंटे ना हमने बहुत सारी बातें करी, हमने बहुत सारी किस करी, हमने बहुत ज़्यादा हंसा, हमने बहुत ज़्यादा प्यार करा, हमने बहुत ज़्यादा गहरी गहरी सांसें ली, बहुत ज़्यादा। और तो और हमने कई बार अपने दोनों के एक दूसरे के मुंह को बंद करा ताकि हम लोग बिल्कुल शांत हो सकें, ताकि हम पकड़े ना जाएं। इनडायरेक्टली इन दोनों ने ना बहुत ज़्यादा सेक्स करा, तो वही वो बताना चाह रही है। और जब ये लोग ना सेक्स करके फिनिश हो जाते हैं तो एक दूसरे के साथ ना लेटे होते हैं बिल्कुल। और जो Atlas होता है ना वो उसको किस करता है ना Lily की आंखों में देखता है, कहता है ना I love you Lily, तुम मेरे लिए सब कुछ हो, I love you. और Lily कहती है ना मुझे पता है जो ये शब्द थे ना I love you, ये बहुत ज़्यादा टीनेजर्स यूज़ करते हैं, और तो और कई बार ना उनको उनका मतलब भी नहीं पता होता, बट स्टिल वो यूज़ कर रहे होते हैं। लेकिन जब उसने मुझसे ये कहा था ना तो मैं उसकी आंखों में साफ देख पाई थी कि वो मुझसे कितना प्यार करता है। और ये वैसा वाला नहीं था कि मतलब I love you. सोचो आप लोगों की ज़िंदगी में कितने लोग आते होंगे, बहुत सारे लोग आते होंगे। और जो हमारी ज़िंदगी में लोग आते हैं ना वो एक तरीके से ना लहरों की तरह आते हैं। कुछ लहरें इतनी बड़ी होती है ना कि आपकी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट दे जाती हैं। कुछ लहरें ऐसी होती हैं कि जो भी भाई समुद्र के अंदर बहुत सारी चीज़ें होती है ना, वो जब लहर आती है तो भाई सारा जो सामान होता है सब कुछ होता है ना, वो समुद्र के किनारे जो बीच होती है उस पर सब छोड़ जाती है लहरें। और जब लहर वापस जाती है ना तो जो सारा सामान होता है वो वहीं पे रह जाता है। और वो एक तरीके की ना निशानी होती है कि भाई यहाँ पे एक बहुत बड़ी लहर आई थी और ये सारा सामान छूट गया है। और जब Atlas ने ना मुझे बताया था कि वो मुझसे प्यार करता है, तो Atlas की ज़िंदगी में ना मैं एक लहर की तरह आई थी। और वो लहर ऐसी थी ना कि उसने Atlas की ज़िंदगी बदल के रख दी। और जब उसने उसको I love you बोला था ना, उसके बाद क्या कहता है, वो कहता है मैं तुम्हारे लिए बर्थडे प्रेजेंट लेके आया हूँ। वो फटाफट ना एक स्मॉल से ब्राउन बैग में से ना उसके लिए बर्थडे गिफ्ट निकालता है। कहता है ना कि मैं यार इतना ही अफोर्ड कर सकता था तुम्हारे लिए, तो मैं लेके आया हूँ। और जब वो Lily गिफ्ट खोलती है ना तो वो देख के ना बड़ी खुश हो जाती है। और उसमें ना एक चिम्मक होती है, मैग्नेट होती है, और उस पर लिखा हुआ होता है ना बॉस्टन। और छोटे छोटे शब्दों में ना लिखा हुआ होता है जहाँ पे सब कुछ सही है। अब जो Lily होती है ना वो उसको बताती है कि वो हमेशा उसको अपने पास रखेगी और जब भी वो उसको देखेगी ना तो वो उसको Atlas की याद दिलाएगा। जब मैंने ये लेटर लिखना शुरू करा था ना तो मैंने तुम्हें बताया था कि ये सोलहवां बर्थडे मेरी ज़िंदगी का सबसे अच्छा दिन था, लेकिन उसके बाद जो कुछ हुआ ना भैया वो मैं कभी नहीं भुला सकती। और Atlas ना उस रात को जब लेटा हुआ था तो उसने बिल्कुल भी उम्मीद नहीं करी थी कि कुछ ऐसा हो जाएगा, क्योंकि हम लोग ना दरवाज़ा बंद करना भूल गए थे कमरे का। और जो उसके पापा थे ना उन्होंने सब कुछ सुन लिया था। और उसके पापा जैसी दरवाज़ा खोल के आते हैं तो भाई Atlas ना बेड में था मेरे साथ लेटा हुआ। और ये देख के तो जो Lily के पापा थे ना वो बहुत ज़्यादा गुस्सा करते हैं। और तो जो Atlas था ना वो बिल्कुल भी एडवांटेज वाली पोजीशन में था ही नहीं, क्योंकि वो इन चीज़ों के लिए प्रिपेयर्ड ही नहीं था। और आगे जो भी कुछ हुआ ना मैं अपनी ज़िंदगी में वो कभी नहीं भुला सकती जब तक मैं ज़िंदा हूँ।
और तो और मैं ना बहुत ज़्यादा कम्प्लीटली हेल्पलेस फील कर रही थी Atlas के लिए, अपने लिए, क्योंकि जो उसके Lily के पापा थे ना वो बेसबॉल का बैट लेके आते हैं और भैया जो मारना शुरू करते हैं Atlas को, बस Atlas की ना हड्डियों की तड़पड़ की आवाज़ आ रही थी, हड्डियाँ टूटने की। और तो और मुझे नहीं पता कि पुलिस को किसने बुलाया, I am sure मेरी मम्मी ने बुलाया होगा, क्योंकि छः महीने बीत चुके हैं, हमने अभी तक उस रात के बारे में बात नहीं करा। जब पुलिस हमारे घर में आई, हमारे बेडरूम में, तो भाई जो मेरे पापा थे ना, उन्होंने Atlas को इतना मारा था ना कि Atlas को मैं पहचान भी नहीं पा रही थी। पूरा चेहरा उसका खूनी खून में था। और ये चीज़ ने ना मुझे बहुत ज़्यादा घबरा के रख दिया। और मैं आज भी ना वो सब सोचती हूँ तो मैं बिल्कुल घबरा जाती हूँ, क्योंकि Atlas को ना एम्बुलेंस में लेके गया था और एम्बुलेंस एक मेरे लिए भी आई थी क्योंकि मैं सांस नहीं ले पा रही थी और वो फर्स्ट पैनिक अटैक था तो मेरी ज़िंदगी में मुझे आया था। और किसी ने ना मुझे ये नहीं बताया कि वो ठीक है या नहीं है। और तो और मेरे पापा इस काम के लिए अरेस्ट भी नहीं हुए। और जो सब जगह खबर फैल गई ना वो ये थी कि भाई जो Atlas था ना वो एक होमलेस सा लड़का था, you know इनके घर के पास रहता था। और उसके पापा ने तो एक बहुत ही हिम्मत वाला काम करा कि अपनी बेटी को बचा लिया कि वो एक जो बेघर लड़का था ना उसने मैनिपुलेट करा उनकी बेटी को और उनके साथ सेक्स करना चाहता था। और जो Lily के पापा होते हैं ना वो Lily को कहते हैं कि भाई तुमने ना हमारे पूरे परिवार को शर्मिंदा कर दिया है और अब हर किसी को ना मौका मिल गया हमारे बारे में बातें बनाने का। और मैं तुम्हें बताना चाहती हूँ, अगर ऐसा नहीं भी होता ना तब भी वो हमारे बारे में गॉसिप करते, क्योंकि मैंने केटी को सुना था बस में, आज वो कह रही थी ना कि Atlas, Atlas तो हमेशा से ख़राब था यार, मैंने तो Lily को बोला भी था। अब जब ये कह रही होती है ना तो Lily को ये लगता है कि साला अगर Atlas यहाँ होता ना तो मुझसे वो कहता कि भाई इसको कुछ मत बोलो, बस एकदम मैच्योर बनो, कुछ मत बोलो, ध्यान आगे दो, छोड़ो ये सब। लेकिन आज मैं बहुत ज़्यादा गुस्सा थी। वो पीछे मुड़ती है Lily, केटी को देखती है और कहती है ना भाड़ में जाओ तुम, और जो Atlas था ना वो तुमसे तो बहुत अच्छा था, ठीक है, अगर तुमने एक भी शब्द उसके बारे में कहा ना तो तुम बहुत ज़्यादा पछताओगी। और जैसे ही ये Lily ने केटी को कहा होता है ना, जो भैया जो केटी होती है ना वो कहती है हे भगवान Lily, उसने तुम्हारा तो बिल्कुल ना ब्रेन वॉश ही कर दिया, कितना गंदा था वो यार, एकदम गंदा संदा, क्या पता ड्रग्स लेता हो, और तो वो तुम्हें सिर्फ खाने के लिए और सेक्स के लिए यूज़ कर रहा था और तब भी तुम उसको डिफेंड कर रही हो। अब Lily लिखती है ना कि अच्छा हुआ वो बहुत ज़्यादा लकी थी, मेरे घर के सामने आके बस रुक गई, मैंने अपना बैग उठाया, मैं बस से बाहर निकली और उस मैं कमरे में आई और अगले तीन घंटे ना मैं लगातार रोती रही। मेरा ना सर बहुत ज़्यादा दुख रहा था, मुझे नहीं पता मैं इन फीलिंग्स को कैसे ज़्यादा कंट्रोल करूँ। मुझे बस इतना समझ में आया कि इन फीलिंग्स कंट्रोल तभी होंगी कि जब मैं इनको लिखूंगी पेपर पे, और फिर सारी फीलिंग्स ना मैंने पेपर पे लिख दी। और अगले छः महीने तक ना मैं अब तुम्हें कुछ भी नहीं लिखूंगी। कोई गलत बात नहीं है एलन, लेकिन जो मेरा सर है ना वो बहुत ज़्यादा दुख रहा है, मेरा दिल भी बहुत ज़्यादा दुख रहा है। जितना मेरा दिल आज दुख रहा है ना उतना कल भी नहीं दुख रहा था, आज और ज़्यादा दुख रहा है। और जो ये लेटर है ना इसने बिल्कुल भी मदद नहीं करी। और मुझे ऐसा लगता है ना अब मैं ब्रेक लूँगी, अब मैं तुम्हें कुछ भी नहीं लिखूँगी, और क्योंकि जब भी मैं तुम्हारे लिए लिखती हूँ ना तो मुझे वो सब चीज़ें बहुत ज़्यादा याद आ जाती हैं। और जब तक वो वापस नहीं आएगा ना मैं बस यही प्रिटेंड करूँगी कि भाई सब कुछ ठीक है, बस मैं तैर रही हूँ, हल्के हल्के तैर रही हूँ। लेकिन जो सच्चाई है ना वो ये है कि बस मैं अपना ना सर जैसे तैसे पानी के ना ऊपर कर रही हूँ। Lily. अब जब Lily अगले पन्ने कुछ देखती है ना तो वो बिल्कुल ब्लैंक होते हैं। और ये वो लास्ट एंट्री थी ना जो उसने लिखी होती है एलन को।
तो उसने ना कभी Atlas के बारे में दोबारा से नहीं सुना। हो सकता है ना जो Lily के दिल के अंदर का एक बड़े हिस्से ने ये मान लिया हो कि भाई उसके पापा ने उसको ऑलमोस्ट मार ही डाला हो। और तो और इतना सब कुछ करने के बाद जो Atlas था वो Lily को क्यों माफ़ करेगा, लेकिन कहीं ना कहीं ना Lily को पता था कि Atlas बच चुका है। और ये इसलिए Lily को पता था ना क्योंकि Lily थी ना बहुत ज़्यादा क्यूरियस थी ये जानने में कि उसके साथ क्या हुआ। उसके घर वालों ने ना उसको कुछ भी नहीं बताया, ना उसने वैसे जानने की कोशिश करी, लेकिन उसने ऑनलाइन बहुत कुछ देखा, पता करा, तो उसको इतना तो पता चल चुका था ना कि उसने आर्मी ज्वाइन कर ली थी और वो वहाँ बिल्कुल ठीक था, वो बच गया था, मेरे पापा के अटैक से मरा नहीं था। और Lily के दिमाग से ना आज भी Atlas नहीं गया था। वो कहते हैं ना कि समय के साथ चीज़ें बदल जाती हैं, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं ना जो समय भी भुला नहीं पाता। जब तक वो Lily कॉलेज नहीं गई ना तब तक तो वो उसकी ज़िंदगी में बहुत ही अच्छे से था। कॉलेज जाने के बाद ना वो किसी और को डेट करने लगी और उसको रियलाइज़ हुआ कि जो Atlas था ना वो शायद मेरी ज़िंदगी का हिस्सा था ही नहीं कभी। लेकिन जो समय Atlas ने उसके साथ बिताया था ना वो कभी भी वो भूल नहीं सकती Lily. और वो कहते हैं ना हो सकता है भाई जो मेरी ज़िंदगी में जो प्यार है ना वो कभी फुल सर्कल में हो ही ना, बस थोड़ा बहुत हो कि भाई मेरी ज़िंदगी में लोग आएँ और फिर चले जाएँ। अब एक रात को क्या होता है, जो Lily होती है ना वो कॉलेज से निकलती है, रात को जाती है टैटू जहाँ पे बनते हैं ना वहाँ पे जाती है, और तो जहाँ पे Atlas उसको किस किया करता था ना वहाँ पे एक टैटू बनवाती है, लगभग अंगूठे के बराबर का टैटू होता है वो। और वो टैटू ऐसा होता है ना दिल की शेप का, वहीं पे जहाँ पे Atlas को किस किया करता था। और उस टैटू में क्या होता है, जो दिल की शेप होती है ना वो पूरा दिल तो होता है, लेकिन जो ऊपर से होता है ना वो पूरा बंद नहीं होता, थोड़ा सा खाली होता है। और वो फीलिंग ऐसी होती है ना कि भाई उसके अंदर एक छेद हो ताकि उससे हवा पास होती रहे। और जो हल्का सा खुला दिल था ना वो कहीं ना कहीं Lily वैसा फील करती थी जब भी वो Atlas को याद करती है। अब कॉलेज ख़त्म होने के बाद जो Lily होती है ना वो बॉस्टन में आके शिफ्ट हो जाती है। ऐसा नहीं है कि उसके पास अपॉर्चुनिटीज़ नहीं थी, उसके पास अपॉर्चुनिटीज़ थी, लेकिन वो कहीं ना कहीं ना इसलिए भी बॉस्टन आना चाहती थी कि भाई ताकि उसकी ज़िंदगी अच्छी चल सके, इसलिए नहीं कि वो आके यहाँ पे Atlas को ढूंढ सके, इसलिए क्योंकि वो वही जो अगर वो plethora में रहेगी तो उसके पापा उसके ना वो फिर वही सेम चीज़ें रिपीट होंगी, वो उसको अच्छा नहीं लग रहा था बिल्कुल भी। और तो जो उसके पापा थे ना अब बहुत ज़्यादा बीमार पड़ चुके थे, उन्होंने बिस्तर पकड़ लिया था, उसके पापा अपना मम्मी को बिल्कुल भी हर्ट नहीं कर सकते थे, लेकिन तब भी वो plethora में नहीं रहना चाहती थी, वो बस वहाँ से निकलना चाहती थी। तो इसीलिए ना Lily ने खाली अपनी स्टेट नहीं बदली, मैंने उसने ना पूरी की पूरी स्टेट ही बदल दी अपनी, वो सीधे बॉस्टन आ गई। और जब Atlas को उसने पहली बार रेस्टोरेंट में देखा तो उसके अंदर ना बहुत सारे इमोशंस आ गए। और Lily कहती है ना कि मुझे नहीं पता कि मैं कैसे बताऊँ आगे, लेकिन मैंने उसको देख के ना बहुत ज़्यादा खुश हुई। मैं मैं बहुत ज़्यादा खुश थी कि वो अब हट्टा कट्टा हो गया, उसकी हेल्थ ठीक हो गई है। और तो और उसको कहीं ना कहीं ना थोड़ा बुरा भी लगा कि भाई उसने उसको प्रॉमिस करा था कि उसकी ज़िंदगी ठीक हो जाएगी तो उसको ढूँढने आएगा। मैं उससे प्यार करती हूँ, मैं उससे प्यार आगे भी करती रहूँगी, और वो मेरी ज़िंदगी का वो एक हिस्सा है ना जिसको मैं कभी नहीं भुला सकती। और तो और जब तक मैं ज़िंदा हूँ ना उसका जो प्यार है Atlas का वो मेरी ज़िंदगी में हमेशा रहेगा, और ये चीज़ मैं मानती हूँ। लेकिन अब चीज़ें अलग हैं और जब आज वो मेरे ऑफिस से गया ना, मुझे लगा कि भाई अब चीज़ें हमें ख़त्म करनी चाहिए, क्योंकि भाई उसकी भी एक अपनी ज़िंदगी है, मेरी भी अपनी एक ज़िंदगी है, और हो सकता है Atlas कभी मेरी ज़िंदगी में, मेरी ज़िंदगी का पूरी तरीके से हिस्सा होने ही वाला ना हो। मेरी ज़िंदगी में अब Ryle है, Atlas के पास भी एक गर्लफ्रेंड है, और हम लोगों को ना अपने करियर पे फोकस करना चाहिए। और हम लोग ना एक ही लहर के मुसाफिर क्यों ना हो, इसका मतलब ये नहीं है कि हम लोग एक ही समुद्र में जाएंगे। अब जो Ryle था ना, उसके साथ चीज़ें अच्छी चल रही थी Lily की, और Lily को भी ना जैसे Atlas के साथ फील होता था वैसे ही Ryle के साथ भी फील होता है। और तो और जो Ryle है ना, वो भी उसको वैसे ही प्यार करता है Atlas की तरह। अब Lily कहती है ना, अगर मुझे कभी मौका मिला Atlas को बताने का तो मैं Atlas को ये ज़रूर बताऊंगी कि भाई जो Ryle है ना, वो भी मुझे बहुत ज़्यादा प्यार करता है तुम्हारी तरह। और ये सुनने के बाद ना जो Atlas होगा वो शायद खुश भी होगा मेरे लिए। और कई बार ऐसा होता है ना, कोई एक लहर ऐसी आती है कि जिसमें आप ना फंस जाते हो और वो लहर ना आपको बिल्कुल भी बाहर ही नहीं आने देती। अब जो Ryle था ना, वो एक ऐसी लहर थी कि भाई उसकी ज़िंदगी में वो आया और फिर ना Lily उसी में फंस के रह गई। और अब ना Lily स्किमिंग कर रही है, जो होता है ना लहरों के ऊपर तैरते हैं, वो कर रही है। तो ये था इस वीडियो में, एंड I hope so ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो। एंड हाँ, मुझे कमेंट करके ये ज़रूर बताइएगा कि आपकी ज़िंदगी में जिससे आपको प्यार हुआ है, कौन सी ऐसी सिचुएशन आई है जब आपको ना बहुत ही ज़्यादा डिफ़िकल्टी फील करनी पड़ी हो, या फिर कौन सा ऐसा पर्सन है जिसने ना आपकी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट डाला हो। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you, bye bye.